हाँ जी, नमस्कार, सुस्वागतम आ गए आप। आपका स्वागत अभिनंदन करती हूँ मैं डॉक्टर वायरा की। प्रणाम करती हूँ आपको कोटि कोटि और प्रणाम करती हूँ आपके पितरों को। सुखी रहें आपके पितर और उन्हें एक अच्छी ज़िंदगी आगे आने वाले टाइम में मिले, उनकी आत्मा को बहुत बहुत शांति मिले।
अपने रत्नों की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हैं और आज उस रत्न की बात करते हैं जो मुझे बहुत पसंद है। और इस रत्न के बारे में सुनने के बाद निश्चित ही ये रत्न आपको भी बहुत पसंद आएगा। हाँ जी, चलते हैं रत्नों की रहस्यमयी दुनिया में। पन्ना सुनकर अच्छा लगता है ना? बचपन में जब मैं इसका नाम सुनती थी तो हीरा पन्ना नाम की एक पिक्चर थी, अगर आपको याद हो। पन्ना नाम सुनने में ही बहुत खूबसूरत लगता है। कई लोग पन्ना धारण कर लेते हैं मन से या अज्ञानता के कारण। ज्योतिष की माने तो ज्योतिष के अनुसार अपनी पत्रिका दिखाकर, अपना हाथ दिखाकर, अपने माथे की लकीरें दिखाकर ही आपको कोई भी रत्न धारण करना चाहिए। कहते हैं कि ये रत्न बड़ा ही चमत्कारी रत्न है। जिसकी राशि मिथुन या कन्या होती है वो ये पन्ना रत्न पहन सकते हैं। पन्ना रत्न हरे रंग का होता है। इसे बुधवार वाले दिन धारण किया जाता है। पन्ना रत्न धारण करने से स्मरण शक्ति बढ़ती है। याद है ना, मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था। इससे बुद्धि बहुत तेज होती है। आपकी स्मरण शक्ति बढ़ने के साथ साथ आपकी बोलने की शक्ति बहुत अच्छी होती है। आप इतना अच्छा बोलते हैं कि आप जहां जाते हैं वहां पर आपकी वाह वाह होती है, ओए होए। इसीलिए जितने भी ज्योतिष हैं उन्हें ये रत्न धारण करना चाहिए। जितने भी पॉलिटिशियन हैं जिनका बोलने का काम है, या जो मीडिया के अंदर हैं, या जो टीचर्स हैं, या जो वकील हैं, या जो जज हैं, उन्हें भी ये रत्न धारण करना चाहिए। लेकिन अपनी कुंडली दिखाने के बाद हाजमा अच्छा करने के लिए भी इस रत्न को धारण करते हैं। नौकरी और व्यापार में उन्नति के लिए भी पन्ना रत्न को धारण किया जाता है। पन्ना रत्न धारण करने से आपकी पर्सनैलिटी बहुत खूबसूरत होती है, क्योंकि आपकी वाणी प्रभावशाली हो जाती है। पन्ना धारण करने से अधूरी तमन्नाएं पूरी होने लगती हैं।
कुंडली को देखकर यदि कोई भी रोग ऐसा हो, जैसे कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था, उस रोग को ख़त्म करने के लिए, खासकर अगर वो रोग आपके पेट से जुड़ा हुआ हो, आपकी बुद्धि से जुड़ा हुआ हो, आपकी मानसिक शक्ति से जुड़ा हुआ हो, तो आप पन्ना धारण कर कर आरोग्य का सुख प्राप्त कर सकते हैं। हर घर में पन्ना रत्न उचित स्थान पर रख भी सकते हैं। जैसे आप अपने घर की तिजोरी में अगर पन्ना रत्न रखें तो धन का आगमन बढ़ने लगता है और आपके जीवन के अंदर आप बहुत सारी खुशियां महसूस करने लगते हैं। मिथुन लगन वाले भी पन्ना धारण कर सकते हैं, लेकिन कम से कम अपनी कुंडली जरूर दिखाएं। कन्या लगन वाले भी पन्ना धारण कर सकते हैं, जिससे राजयोग, व्यापार, पिता से संबंध अच्छे, नौकरी और शासनिक कार्यों में आपको सफलता मिलती है। पन्ना पहनने से बुद्धि तो तेज होती ही होती है, लेकिन आपकी बहन के साथ भी आपके संबंध बहुत अच्छे होते हैं। आपको पता है, जिस भाई का बुध खराब हो उसकी बहन को अपने भाई को पन्ना तोहफे में देना चाहिए। अगर आपकी बहन शादी कर कर घर गई है और ससुराल का सुख पूरी तरह से प्राप्त नहीं कर पा रही है, तो ऐसे भाई को पन्ना धारण करना चाहिए। पन्ना धारण करना बहुत आसान है। पन्ने को सोने में और चांदी में दोनों में धारण किया जाता है, पर बहुत उत्तम हो अगर आप पन्ना सोने के अंदर धारण करें। अपने सीधे हाथ की सबसे छोटी उंगली, जिसे हम चिची उंगली भी कहते हैं, इसमें पन्ना धारण करना चाहिए। पन्ना बुधवार को धारण करना चाहिए। पन्ना कम से कम सवा पाँच रत्ती का होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा आपके वज़न के बराबर, यानी अगर आपका वज़न 100 किलो से ऊपर है तो आप 8 रत्ती का जो है पन्ना भी धारण कर सकते हैं। तो जितना एक व्यक्ति का वज़न होता है उस हिसाब से एस्ट्रोलॉजर आपका वज़न देकर आपको पन्ने का रत्ती बताता है कि कितना रत्ती का पन्ना पहने। पन्ना हरे रंग का होता है। पन्ना बहुत खूबसूरत रत्न है। पन्ना छोटी सी उंगली में ज़रूर पहना जाता है, लेकिन ये आपके बुध ग्रह को बहुत अच्छा करता है। इसे बुधवार वाले दिन धारण किया जाता है। इसे धारण कर कर हरी घास चारा आप गाय को ज़रूर खिलाएं। पन्ना धारण करने वाले को गणपति महाराज की पूजा करनी चाहिए। पन्ना धारण करने वाले को गणेश जी के सामने हरी हरी घास और दूर्वा अर्पण करनी चाहिए। पन्ना धारण कर कर आपको इलायची खाते रहना चाहिए। पन्ना धारण कर कर आपको एक दो महीने में कभी भी या महीने में एक बार अपने वजन के बराबर हरा चारा दान करना चाहिए।
पन्ना साफ सुथरा रखना चाहिए। पन्ना पूजित, प्राण प्रतिष्ठित, अभिमंत्रित और जागृत पहनना चाहिए। पन्ना पहनने का सही मुहूर्त देखकर, पूछकर अपने एस्ट्रोलॉजर से फिर धारण करना चाहिए। पन्ना पहनकर मंदिर में कुछ दान जरूर करना चाहिए। जैसे कि आप मंदिर में छोटी हरी इलायची दान कर सकते हैं, आप गौशाला में चारा दान कर सकते हैं, आप हरी मूंग की दाल दान कर सकते हैं। परंतु जिनके भी बारहवें भाव में बुध बैठा होता है, कुंडली के बारहवें भाव में बुध बैठा होता है, ऐसे जातक कभी भी पन्ना धारण नहीं कर सकते। ज्योतिष की माने तो छठे, आठवें और बारहवें भाव का स्वामी अगर बुध हो तो भी आप पन्ना धारण नहीं कर सकते। यदि बुध की महादशा चल रही हो और बुध आठवें या बारहवें भाव में हो तो भी आप पन्ना धारण नहीं कर सकते। नकली, अशुद्ध, टूटा फूटा किसी और का पन्ना आप धारण नहीं कर सकते। आपको पन्ना हमेशा अच्छे नक्षत्र में, अच्छे दिन पूजा पाठ कर कर पहनना चाहिए, इसे सिद्ध कर कर पहनना चाहिए। पन्ना पहनने से गणपति महाराज की भी विशेष कृपा आप पर होती है। आपका बुध ग्रह बहुत अच्छा हो जाता है, आप सदैव खुश रहने लगते हैं। पन्ना धारण करने से आपकी पाचन शक्ति अच्छी होती है। कोई भी रत्न, चाहे वो पन्ना हो या कोई भी रत्न हो, ऐसी जगह पर पहनकर नहीं जाना चाहिए जहां सूतक और पातक लगा हो। पन्ना पहनकर कभी शमशान घाट या ऐसी जगह पर नहीं जाना चाहिए जहां पर शव हो। पन्ना पहनकर ऐसी जगह पर नहीं जाना चाहिए जहां पर अभी न्यू बॉर्न बेबी ने जन्म लिया हो। पन्ना पहनते वक्त खुश होकर गणेश महाराज को याद जरूर करना चाहिए। पन्ना पहनकर अपनी बहन के घर मिठाई भिजवानी चाहिए। अगर आपकी बहन आपके साथ है तो उसे तोहफा देना चाहिए। पन्ना पहनते वक्त बहुत पॉजिटिव एनर्जीज महसूस करनी चाहिए। पन्ना हमेशा अच्छी क्वालिटी का लेना चाहिए। आप पन्ना जब भी धारण करें, ये सोच कर धारण करें कि आज मैंने बुधवार वाले दिन पन्ना धारण किया है, मेरी ज़िंदगी में ज़बरदस्त बदलाव आएगा, मेरी ज़िंदगी में अब सब कुछ अच्छा और बेहतर होता चला जाएगा। अगर किसी व्यक्ति का रोग ख़त्म ही ना हो रहा हो, उसके दुश्मन बहुत ज़्यादा बढ़ गए हों, उसकी रिपोर्ट नॉर्मल आ रही हो पर उसकी तबीयत खराब रह रही हो, उसे रात को डर लग रहा हो, उसे कोई कोई अपने पास दिख रहा हो, या ऐसा भय आपको हो कि आप पर किसी ने जादू टोना करा दिया है, तो भी आपको पन्ना धारण करना चाहिए। गुप्त रोगों को भगाने के लिए पन्ना बहुत ही खूबसूरत और कारगर एक पत्थर है, एक स्टोन है, लेकिन वो आपके ऊपर तभी काम करेगा जब आप उसे श्रद्धा, विश्वास और नियम के साथ धारण करेंगे। जी हाँ, तो कैसा रहा पन्ने से जुड़ा ये खूबसूरत सा सफ़र, कमेंट्स में जय माता दी ज़रूर लिखिएगा।
फिलहाल दीजिए इजाज़त, अपना और अपनों का रखिएगा खास ध्यान। जय माता दी।